अंदवादना हाड वस्त्रापूर खाते स्वावलंबन मिलानू आजन करायों से अमिलामा मोटी संख्यामा महिला उद्यमियो सहीत 146 कारीकरों सुक्ष्म साहे सिकोए तेमना उत्पादनूनू प्रदर्शन अने वेचान करें हस्तकलाना संदर्प मा सभागियों घणी विवित्ता हाती अने कारीकरों ने SIDBI द्वारा विना मुल्ले श्टोल अने भोजन पूरू पाड़मा मा आवियतू आउप्रान तेओने सेमिनार अने 1-to-1 प्रक्रिया प्रतिक्रिया द्वारा नाना की साक्षर्ता सरकारी योदनाओ, बैंक लोन, योजनाओ, डिजाइन अने e-commerce पर इन्पूट अप्पमा आवियता अमिला मा हस्तकला थी हाथी ती बनाविली दरेक वस्तूओ मुक्वा मा आवियती जेती करी ने हस्तकलानी संस्कूती जाल भी रहे आसमापन समारू मा जेमा पांच पसंद किनाकारी गरों ने SIDBI ना DMD सुदत मंदल द्वारा पुरुषकर अप्पमा आवियोतो यह परस्ट अपर पांच दिन का प्रोग्राम है परस्ट डिसम्बर से चालू हुआ है हम हर साल यह ऐसा मेला और्गनाइज करते हैं स्वावलंबन मेला की नाम से जहां पर हम आटिजान्स को बुलाते हैं अपना प्रोड़क्स बेचने के लिए यह एक्जिबिशन कम सेल होता है जैसा कि आप सब जानते होंगे स्वावलंबन शब्द का अर्थ है सर्फ रिलाएंट सो हमारा जितना भी प्रोमोशनल एंडेवलोपमेंटल अक्टिविटी होता है सिद्वी की तरफ से वो अम्रिला ब्रैंड नेम और स्वावलंबन उसके अंडर में होता है क्योंकि हमारा उद्देश ये है कि हम सेल्फ रिलाएंट एंटरप्राइज़ क्रियेट करें हमारा उद्देश ये है कि हम एक जॉब सीकर को एक जॉब प्रोवाइडर में कनवर्ट करें क्योंकि अगर आपने किसी एक आदमी को जॉब दिया तो उस एक आदमी का घर चलता है, उस एक आदमी के परिवार का economic development होता है, पर अगर आप एक entrepreneur, entrepreneur create करते हैं, तो वो entrepreneur बनके कम से कम 10 और लोगों को job दे सकता है, तो हमारी एक पहल से 10 और लोगों का economic development होता है, उनके family का economic development होता है, which helps in developing the entire ecosystem, the entire society. So, हमारा therefore, उदेश ये है कि हम entrepreneurs create करें, move towards an enterprise-led ecosystem rather than a job-led ecosystem.